बच चुकी है रण भेरी अब होने वाला है शंकनाद बीच रही है चुनावी बिसाद किस करवट बैठेगा सियासत का उंट नेता नहीं जनता करेगी तै किसको बनाएगी अपना सर्ताज चुनाओं से पहले चुनाओं की बात हर दावेदार से कराएंगे आपकी मुलाकात देखिए विदानसवा चुनाओं पर चुनाओं पर चर्चा कॉंग्रेस पार्टी छोड़ MIM में हुए सामिल कॉंग्रेस पार्टी में मुसल्मानों का इस्तेमाल किया जाता है उन्हें हिस्तेदारी नहीं दी जाती पुर्सीद सेकेदार ने जानकारी देते हुए बताया कि सभी धर्वों के लोगों को एक साथ चोल कर काम करेंगे कोई भी राजनितिक संगठन मुसल्मानों के हित की बात नहीं करता केवल उन्हें वोड बैंक समझ कर इस्तेमाल करता है लेकिन M.I.M. पार्टी मुसल्मानों के हित एसी है सभी पार्टियों के विधायकों ने मुसल्मानों को ठगा है किसी ने भी मुसल्मानों के लिए सिक्षा की बेवस्ता नहीं की पार्टी का में मुद्धा सिक्षा वाच्चिक सा रहेगा हमें चनाव लड़ाना है काम तरे और जो हमारी यह नहीं थी है वह हमारी जह है जो पॉलिज बनिया हमारे और जो लोगों को वितास मिले हमारी तरफ से हम अगर जमा जीत के जाएं जनता की अवाज उठाएं अपनी हमारा ही है हम तोटल अस्वाद के लिए और बचों ठेड के लिए अपना सब काम परनेगा साव करें देगाएं जीद्धायडापेंगा आपलोग इनका मशपूतीं से लडाने का पूरा काम करेंगे और इंको जिताकर विधान समाउ उत्तारग्रदिश का काम करेंगे क्योंकि समाजवादी और बस्पा ने मुस्लिम समाज को बहुत बुरी तरह से ठगाया समाजवादी पार्टी ने और बस्पा ने मुसल्मानों को डिस्पोदल ग्लास की तरह यूज किया है उनको टीशू पेपर की तरह इस्तेमाल किया है उनको हिस्सेधरी नहीं दीदी है हाली में आपने देखा होगा कि चंदरुशेखर की कुछ दोसी पे दी जा रही है लेकिन उन्होंने कहा कि वोई अपने दिलितों के अवास बनी है मुझे अपने समाज का एक नेता बनना है उन लोगों की हिस्सेदारी की बात होगी मैं मुसलमानों की तरफ बेवगूफ नहीं हूँ कि उन्हें हिस्सेदारी ठीज आ रहे है और वो